हेलो, तो ये देखिए यहाँ पे जो निफ्टी फिफ्टी का चार्ट लगा के रखा हुआ है। अब अगर निफ्टी फिफ्टी को प्रॉपरली यहाँ से एक अपर साइड का मोमेंटम दिलाना है जो इसने ऑलरेडी दे करके रखा हुआ है, तो अगला मोमेंटम इसके लिए कौन से लेवल्स पे निकल जाएगा वो लेवल्स मैंने आपको ऑलरेडी बता करके रखी हुई है। तो देखिए जो एडवांस अपडेट होता है, एडवांस लेवल्स होते हैं, वो आपको कहाँ पे मिलते हैं, तो हमारे Free Telegram चैनल में, एंड इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो डेफिनेटली आप यहाँ पे आकर के ज्वाइन कर सकते हो। ये टोटली फ्री टू ज्वाइन है। एंड यहाँ पे भी हमने एक अपडेट दिया था जिसने 200 टू 300 पॉइंट्स इजीली टारगेट हमें दे दिया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है मार्केट्स के अंदर कि अगर निफ्टी फिफ्टी को यहाँ से ऊपर निकलना है तो निफ्टी फिफ्टी को कहीं ना कहीं अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन को ब्रेक करना पड़ेगा। अब इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन इसके लिए कौन से कौन से आते हैं तो वो हम एक बार देख लें। तो 20,900 के आसपास का एक उसका इंपॉर्टेंट जोन आ जाता है, जो होता है उसका 20,915 से लेकर के 20,923 के आसपास। अगर ये दोनों लेवल्स वो ब्रेक करने में कामयाब हो जाता है तो अच्छा खासा अपर साइड के टारगेट्स हमें देखने मिल सकते हैं। एंड ऊपर की साइड के जो टारगेट्स रहेंगे वो लगभग आपका पहला होगा यहाँ पे 20,930 के पास, ठीक है। अब 20,930 का लेवल्स अगर एक बार ब्रेक हो जाता है तो उसके बाद में क्या रहेगा, तो उसके बाद में लेवल्स निकल के आएंगे 20,963 का। तो जैसे ये दोनों लेवल्स ब्रेक होते हैं मार्केट्स के अंदर काफ़ी बढ़िया सा जो है अपर साइड का मोमेंटम आपको देखने मिल सकता है, मतलब के निफ्टी फिफ्टी में। ओके, तो ये जो निफ्टी एंड फिफ्टी है इसके अंदर काफ़ी बढ़िया से अपर साइड के लेवल्स हमें देखने मिल सकते हैं अगर प्रॉपरली मार्केट उस लेवल्स के आसपास जाता है, वहाँ से एक अपर साइड का मोमेंटम दिखाता है। एंड अगर यहाँ पे टारगेट की बात किया जाए तो यहाँ पे 20,988 के आसपास के टारगेट्स हमारे हो सकते हैं ओवरऑल। एंड उसके साथ साथ 20,955 के भी दो इंपॉर्टेंट टारगेट हमारे पास हो सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर हम डाउनफॉल की बात करें तो 20,900, ठीक है, 20,890 का लेवल्स रहेगा। तो 890 एक ऐसा लेवल से यहाँ से मार्केट्स के लिए जहाँ पे निफ्टी फिफ्टी में एक गिरावट आपको देखने मिल सकते हैं, मतलब कि एक डाउनफॉल का हम यहाँ पे एक्सपेक्टेशन किया जा सकता है अगर यहाँ पे इन लेवल्स के नीचे अगर हम कंटिन्यूली रुक जाते हैं या फिर कंटिन्यूली सस्टेन आउट करना शुरू कर देते हैं, तब जाकर के ये सब लेवल्स इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो सकती है। तो उन लेवल्स पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा किस तरीके से लेवल्स काम करती है वो आपको समझना पड़ेगा। बाकी लाइव मार्केट के अंदर जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है, जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होते हैं वो आपको यहाँ पे मिलेगा हमारे फ्री वाले टेलीग्राम चैनल में। एंड इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो डेफिनेटली आप यहाँ पे आकर के भी ज्वाइनिंग कर सकते हो।